Bundelkhand के सागर में विश्व का सबसे बड़ा Sant ravidas मंदिर बन रहा है। 11 एकड़ की जगह में 100 करोड़ की लागत से इस मंदिर का निर्माण किया जा रहा है। करीब 6 महीनों में इसका 25% काम पूरा हो गया है। खास बात यह है कि मंदिर का जो गर्भगृह है उसकी ऊंचाई 66 फीट होगी, लेकिन इसमें किसी भी प्रकार के लोहे का उपयोग नहीं किया जाएगा। मंदिर के गर्भगृह को 2000 साल पुरानी नागर शैली से निर्मित किया जा रहा है। इसमें केवल गिट्टी, रेता, सीमेंट का ही उपयोग किया जा रहा है। वहीं अयोध्या में भगवान रामलला के मंदिर का जिन पत्थरों से निर्माण किया गया है, वहीं से पत्थर सागर भी मंगवाए जा रहे हैं। बंसी पहाड़पुर, धौलपुर, राजस्थान से यह पत्थर आ रहे हैं। 2025 तक इस मंदिर का काम पूरा हो जाएगा। सुनिए क्या कह रहे अधिकारी।
हम ये मंदिर जो काम कर रहे हैं ये लगभग हमारी 11 एकड़ के लैंड है। 11 एकड़ के लैंड में हम मंदिर है, डॉर्मेट्री है, भक्त निवास है, लाइब्रेरी है, म्यूज़ियम है, कुंड है, कॉलोनड स्ट्रक्चर है, एंट्री है और पाथवे जो डेवलपमेंट वो होने वो हैं, कैफेटेरिया है, टॉयलेट है। और मंदिर जो मुख्य मंदिर है, मुख्य मंदिर में 3 पार्ट है हमारे, एक अर्ध मंडप है, अंतराल मंडप है और एक गर्भगृह है।
जी।
गर्भगृह हमारा लगभग 150 स्क्वायर मीटर के आसपास का है, जिसमें एक रविदास जी महाराज जी की मूर्ति होगी और उसकी हाइट होगी लगभग 66 फीट।
तो ये क्या खासियत है इसमें लोहे का उपयोग नहीं हो रहा है?
इसमें लोहे का उपयोग नहीं, जो हम पुरातन जो मंदिर बनते आ रहे हैं उसमें कभी भी कोई भी लोहे का उपयोग नहीं हुआ है। वही सिद्धांत पे हम काम कर रहे हैं और उसी सिद्धांत पे हमने ये डिज़ाइन करवाया है। हमारे जो कंसल्टेंट हैं वो अहमदाबाद के हैं, जो जिस कम्युनिटी ने राम मंदिर को डिज़ाइन किया है उसी कम्युनिटी का हमारे डिज़ाइनर भी हैं।
अच्छा, ये पत्थर वगैरह भी।
पत्थर हमारे बंसी पहाड़पुर भरतपुर है, एक भरतपुर में एक जगह है बंसी पहाड़पुर, जहाँ का पत्थर राम मंदिर भी जा रहा है और वही पत्थर हमने यूज़ किया है। वो पहली गाड़ी हमारी परसों ही आई है, यूज़ करेंगे उसको।
ये जो गर्भगृह बनाने में टेक्निक उपयोग की जा रही है, ये कितनी साल पुरानी होगी या?
ये तो सदियों पुरानी है, मतलब आज से 2000 साल पहले भी जो मंदिर बना हुआ था वो भी इसी टेक्निक पे था। नागर शैली जो होती थी उसमें एक पॉइंट पे हमारा एक सेंटर ऑफ ग्रेविटी होता था, वही थ्योरी इसमें हमारी होगी।
जी ठीक।